हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Deep_Classes में, जिसमें हमारा आज का टॉपिक है विडंबना का सामान्य परिचय। हमारा आज का टॉपिक स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। चलिए अब हम अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। व्युत्पत्ति की दृष्टि से ऑर्डिनरी शब्द ग्रीक शब्द इरोनिया से बना हुआ है। यूनानी कामदी का एक पात्र इरोन अपने आचरण और भाषण देने की पद्धति के लिए प्रसिद्ध था। उसके आचरण और संभाषण की प्रणाली को इरोनिया भी कहा जाता है। इस प्रकार आयरनी शब्द का लाक्षणिक प्रयोग साहित्य में मिलता है। इरोन अपने प्रतिद्वंदी को शांत भाव ग्रहण करने के बाद भी उसकी धृष्टता को चूर-चूर कर देता था। इस प्रकार अपने इस अर्थ में आयरनी किसी अंधविश्वासी दंभी पात्र के पतन के रूप में दिखाई पड़ता है। सौभाग्य की कामना करने वाले किसी भी दंभी पुरुष के दुर्भाग्यपूर्ण पतन में आयरनी मौजूद होता है। प्रयोग के आधार पर विडंबना के कई रूप दिखलाई पड़ते हैं। सुकराती विडंबना भी लगभग वही है। सुकरात अपने विरोधी तर्क देने वालों को सहज रूप से सुनते हैं, उसके बाद अपने अकाट्य तर्कों से उसे पराजित कर देते हैं। उनकी प्रश्न और उत्तर की प्रणाली से पतोन्मुख व्यक्ति व्यक्ति की पराजय की अनुभूति में ही विडंबना निहित होती थी। त्रासदीकार साफोक्लीस का नायक इदिपस अहंकारी और अपने अहंकार और भ्रष्टाचार के कारण देवयोग से आत्महत्या के लिए विवश हो गया। अहंकारी रावण और दुर्योधन के पतन में भी उसका अहंकार पूर्ण आचरण ही उसके दुखद पतन के लिए उत्तरदायी था।
ये दोनों ही स्थिति विडंबना की स्थिति मानी जाती है। विडंबना का एक दूसरा रूप शाब्दिक विडंबना भी होता है। इस विडंबना में कोई पात्र जाने व अनजाने में कोई ऐसा कथन प्रस्तुत करता है जो कालांतर में प्रस्तुत अर्थ के विपरीत अर्थ में अंतर्निहित हो जाए, तो यह एक तरह की शाब्दिक विडंबना ही है। विडंबना एक ऐसी खाई है जो खोदी दूसरों के लिए जाती है, परंतु खोदने वाला ही उसमें गिरकर विनाश को प्राप्त हो जाता है। मैं यहाँ इसे चुटकुले के रूप में कहना चाहती हूँ। एक बार एक व्यक्ति ने घोर तपस्या की और इसके बाद भगवान ने उसे कोई वरदान मांगने के लिए कहा। भगवान ने उस व्यक्ति के सामने एक शर्त रखी कि परंतु जो भी तुम भोगोगे तो तुम्हारे पड़ोसी को भी मिलेगा। उस व्यक्ति ने भगवान से हीरे जवाहरात, धन दौलत सब कुछ मांगा, परंतु जब वह बाहर निकला तो उसको पता चलता है कि ये सब सामान तुम्हारे पड़ोसी के पास भी है, तो उसे बहुत दुख होता है। एक दिन उसने कहा कि मेरे घर के सामने एक कुआँ खोदा जाए। वह बाहर निकलकर देखना चाहता था कि पड़ोसी के घर के सामने कुआँ खोदा या नहीं, तो उसका पैर फिसल गया और वह अपने घर के सामने के कुएँ में जा गिरा। उसका यह पतन ही एक विडंबना है। इसके बाद नाटकीय विडंबना होती है, जिसे त्रासिक विडंबना और कामिक विडंबना भी कहते हैं। नाटकीय विडंबना कथानक को संरचना में गुम्फित होती है। दर्शकगण भी नायक के त्रासिक अंत से परिचित होते हैं, किंतु नायक अज्ञानवश अपने क्रियाकलापों से त्रासिक अंत की ओर अग्रसर होता रहता है और अंत में उसका पतन हो जाता है। शरत चंद्र के उपन्यास का देवदास पात्र भी एक ऐसा ही पात्र है। सभी दर्शक गणों को यह मालूम होता है कि देवदास अपने क्रिया व्यापार से पतन की ओर अग्रसर है और अंत में दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति से उसका अंत हो ही जाता है।
व्यंग्योक्ति और कटोक्ति सभी प्रकार की विडंबनाओं में मौजूद थी। इस प्रकार विडंबना शब्द का एक ऐसा पारिभाषिक शब्द है जिसमें कोई रूप होते हैं। जर्मन लेखकों ने 19वीं शती के प्रारंभ में रूमानी विडंबना की भी चर्चा की है। रोमांटिक विडंबना में रचना और रचनाकार का सादृश्यमय संबंध उसी तरह माना जाता है जैसे प्रकृति और पुरुष में, ईश्वर और सृष्टि में, अर्थात कम से कम रचना और रचनाकार की सादृश्यमय एकरूपता का भ्रम उत्पन्न किया जाता है। विस्मय, असमंजस, नाटकीय विडंबना आदि। नाट्य शिल्प के कुछ महत्वपूर्ण तत्व भी होते हैं जिनकी सहायता से नाटक के अंत तक रहस्यात्मकता बनी रहती है, जो दर्शकों का आकर्षण होती है। आज के युग में जटिलताओं की संपूर्ण अनुभूति की अभिव्यक्ति बिना व्यंग्य विनोद, कटोक्ति और विडंबना के बिना असंभव नहीं। प्रेमचंद, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, गजानन माधव मुक्ति ने भी जीवन की त्रासदी को समझा था, जो एक तरह की विडंबना ही थी। कफन कहानी, राम की शक्ति पूजा, अंधेरे में और कितनी ही रचनाओं में विडंबनाओं का सफल प्रयोग किया गया है। विडंबना की तरह ही सामाजिक बुराई है जिसे हम चाहकर भी दूर नहीं कर सकते। इसी के साथ हमारा आज का टॉपिक यहीं खत्म होता है, जिसमें हमने जाना विडंबना के सामान्य परिचय के बारे में। अगर हमारा आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और हमारे आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशंस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.